हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका दोस्त रॉबिन सिंह और दोस्तों आज की video में मैं आपको बताऊंगा 8 से 10 साल की बच्चे का अगर आपने पटियाला सूट बनाना है तो कैसे कटिंग होगी, कैसे स्टिचिंग होगी, बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको आज की video में सिखाने वाला हूं। तो दोस्तों शुरू करते हैं अब आज की video और सीख लेते हैं कुछ नया। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो मेरे पास जो ये कपड़ा है टोटल 3 मीटर कपड़ा है और 3 मीटर कपड़े में से हम बनाएंगे baby patiyala suit. दोस्तों इस कपड़े को बोला जाता है शैंटून, ये देख सकते हो आप, और इसमें शाइनिंग होती है कपड़े में। और फ्रेंड्स अब इस कपड़े में कैसे कटिंग करनी है ये देखिए। सबसे पहले हम कटिंग करेंगे वो करेंगे सूट की। तो सूट की कटिंग करने के लिए कपड़े को पहले करना होगा आपको डबल। ये देखिए इसको मैंने कर लिया है डबल, और डबल करने के बाद ये देखिए ये जो किनारे वाले हिस्से आपको अपनी तरफ रखने हैं और इस कपड़े को इस प्रकार से आपको बिछाना है, क्योंकि इसका आगे का और पीछे का दोनों पार्ट हम एक साथ कटिंग करेंगे। ये देखिए इस प्रकार से कपड़े को अच्छी तरह से आपको बिछा लेना है। फ्रेंड्स कपड़े को अच्छी तरह से बिछाने के बाद सबसे पहले आपको एक निशान लगाना होगा नीचे। इस निशान का मतलब ये होता है अगर नीचे से कपड़ा छोटा बड़ा हो तो उसको आप बिल्कुल निशान लगा के सीधा कर सकते हो। ये निशान लगाने के बाद फ्रेंड्स अब नीचे से फोल्ड करने के लिए हमें एक निशान की ज़रूरत पड़ेगी, वो निशान हम लगाएंगे 2.5 इंच पे। ये देखें बिल्कुल सीधा निशान लगाना है क्योंकि नीचे इसमें तुरपाई होगी। ये देखिए अब फ्रेंड्स इतना निशान लगाने के बाद अब बात करते हैं इसकी लंबाई की। सूट की जो लंबाई है दोस्तों वो है 24। ये देखिए इस जगह से आपको लंबाई का नाप लेना है, तो 24 की जगह आपको लेना होगा 24.5 पे निशान, क्योंकि आधा इंच इसमें जाएगा ऊपर मार्जिन में। ये देखिए सीधा एक निशान लगाना है आपको, और ये जो निशान लगाया दोस्तों अब इस निशान के आधार पर ही हम कटिंग करेंगे। तो सबसे पहले अब मैं आपको बताता हूँ किस प्रकार से हमने इसका जो एक एक चीज़ की मार्किंग करनी है। अब हम ये जो निशान मैंने लगाया है अब यहाँ से हम निशान लगाएंगे इसके तीरे का। दोस्तों जो तीरे का नाप था वो था 10 इंच। ये देखिए 10 का आधा होता है 5, लेकिन 5 में से हम आधा इंच कम करके इसमें 4.5 पर निशान लगाएंगे, क्योंकि दोस्तों इसमें जब गला बनता है आगे पीछे तो थोड़ा सा क्या है जो तीरा होता है वो गला जो होता है फैलता है इस प्रकार से, तो आधा इंच ही इसके हम कम करेंगे, ज़्यादा कम नहीं करेंगे, क्योंकि ये जो सूट है कट स्लीव्स का है। तो 4.5 इंच का जो तीरा है बिल्कुल सफिशिएंट रहेगा। ये देखिए 4.5 इंच का जो तीरा है, अब जितना हमने तीरा लिया है इतना ही दोस्तों आपको इसका आर्म होल लेना है। ये देखिए 4.5 आपको आर्म होल लेना है। बिल्कुल सिंपल फार्मूला है। जब भी आप किसी बच्चे का सूट बना रहे हो और कट स्लीव्स का सूट बना रहे हो, जितना भी आप तीरा लेते हो उतना ही आपको आर्म होल लेना होता है। ये देखिए तीरा लिया मैंने 4.5 और आपको आर्म होल लेना है वो भी 4.5 ही लेना है। तो ये देखिए इस प्रकार से आपको निशान लगाना है। अब ये जो मैंने निशान लगाया है इस निशान से हम लगाएंगे सीने का नाप। जो सीना है दोस्तों वो है 22 इंच, तो 22 का आपको करना है एक चौथाई, 22 का आधा होता है 11 और 11 का आधा होता है 5.5, तो 5.5 पर निशान लगाएंगे। ये देखिए, और इसके अलावा आपको आधा इंच लूजिंग देनी है। बिल्कुल फिक्स नाप पे कभी भी सूट की कटिंग नहीं की जाती। तो दोस्तों ये जो मैंने निशान लगाया है इस निशान पे हम लगाएंगे फिटिंग की सिलाई। अब इसी प्रकार से जो उसकी कमर की शेप देनी है, जब हम किसी बड़े का बनाते हैं तो जो कमर की शेप दी जाती है तीरे वाली जगह से वो दी जाती है 15 इंच पे, लेकिन जब किसी बच्चे का बनाओ तो उसमें जो कमर की शेप है वो आपको देनी है ये देखिए 9 इंच पर। देखिए 9 इंच पे आपने देख सकते हो मैंने एक निशान लगाया सीधा।
कमर है वो है उन्नीस। इसी प्रकार से आपको उन्नीस का एक चौथाई करना है। उन्नीस का जब आप एक चौथाई करते हो तो बिल्कुल सिंपल सा फार्मूला इस प्रकार से आप देखिए उन्नीस उन्नीस का आधा होता है साढ़े नौ और साढ़े नौ का आपको एक चौथाई कर आधा करना है, वो बनता है पौने पाँच। तो पौने पाँच पर निशान लगाएं, ये देखिए, और इसमें भी आप आधा इंच की लूजिंग दे दें, ये देखिए। अब इसी प्रकार से जो इसका हिप साइज़ है, जब हम किसी बड़े का बनाते हैं तो शोल्डर वाली जगह से जो हिप साइज़ का जो हम निशान लगाते हैं वो लगाते हैं इक्कीस इंच पर, लेकिन जब आप किसी बच्चे का बना रहे हो तो उसके लिए आपको जो निशान लगाना है वो लगाना है चौदह इंच पे, ये देखें। अब दोस्तों जो हिप साइज़ है वो है पच्चीस, तो पच्चीस का जो एक चौथाई बनता है वो बनता है सवा छः, ये देखिए सवा छः पे निशान लगा दिया और आधा इंच की इसमें दे दी लूजिंग। अब दोस्तों ये जो मैंने आधा आधा इंच का जो एक्स्ट्रा जो निशान लगाया है इनको आपस में इस प्रकार से मिलाना है। और दोस्तों ये जो मैं निशान है इस निशान को बिल्कुल सीधा नीचे ले जाएं इस प्रकार से, क्योंकि घेर इसका बिल्कुल स्ट्रेट बनेगा। अब यहाँ से आपको एक एरो का निशान लगाना है और यहाँ से हमको देनी है गोलाई, ये देखें इस प्रकार से। जब भी आप किसी बच्चे का बनाओ तो ये जो गोलाई है, जो इस गोलाई का आपको ध्यान रखना है। ये जो गोलाई है दोस्तों ये होनी चाहिए सिर्फ एक इंच, ये देखिए। लेकिन जब किसी बड़े का बनता है तो यहाँ से हम जो दूरी लेते हैं वो लेते हैं डेढ़ इंच। तो यहाँ से जो आपको गोलाई देनी है वो एक इंच पे देनी है और इस गोलाई को आपको इसमें जाके मिलाना है। अब ये जो निशान है इस निशान पे तो आ जाएगी फिटिंग की सिलाई, लेकिन इसके अलावा आपको एक्स्ट्रा जो मार्जिन इस प्रकार से, ये देखिए मैं एक मार्क और कर रहा हूँ, ये आपको लेना है एक्स्ट्रा। अब जब आपने कटिंग करनी है हल्का सा इधर से तीरे को डाउन करना है। और फ्रेंड्स कटिंग करते समय जिस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, ये जो मार्क मैंने लगाया था साढ़े चौबीस इंच पे, यहाँ से आपको कटिंग करनी है। देखें कैसे, यहाँ पर कट लगा दें ताकि पता रहे इतना ये नीचे से फोल्ड होगा। यहाँ पर कट लगा दें, ये हिप साइज़ का हमें अंदाज़ा हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो आगे पीछे के दोनों पार्ट्स मैंने इस प्रकार से जो है सूट के काट लिए हैं। अब फ्रेंड्स इसमें क्या करना है आपको कि आपको पता रहे कि किस प्रकार से आगे का हिस्सा कौन सा पीछे का कौन सा है। हल्का सा बस इसमें बड़ों में तो हम ज़्यादा कटिंग करते हैं, लेकिन बच्चे का जो सूट होता है हल्की सी आपको कटिंग करनी है सिर्फ नाम मात्र की, ताकि एक अंदाज़ा हो जाए कि आगे पीछे का हिस्सा कौन सा है। ये देखें हल्की सी आर्म होल की कटिंग करें। तो फ्रेंड्स ये देखिए आर्म होल की कटिंग मैंने कर ली है। और एक चीज़ मैं आपको और बता देता हूँ, जब हम किसी बड़े का सूट बनाते हैं तो पीछे का हिस्सा बड़ा रखते हैं, लेकिन बच्चे का जब बना रहे हो तो पीछे का हिस्सा आपको बड़ा रखने की ज़रूरत नहीं होती। तो दोस्तों ये देखिए सूट की कटिंग मैंने कर ली है, बाजू इसमें लगेंगे नहीं क्योंकि कट स्लीव्स का ये है। अब बात करते हैं इसकी सलवार की। तो ये देखिए जो भी कपड़ा बच रहा है इसमें से हम बनाएंगे सलवार। तो सलवार के लिए आपको क्या करना है, ये जो जितना भी कपड़ा है इसको इस प्रकार से डबल कर लेना है।
ये देखिए इसको मैंने डबल कर लिया है और डबल करने के बाद अब इसको आपको करना है फोर फोल्ड। फोर फोल्ड आपको किस प्रकार से करना है, ये देखिए पहले डबल हो गया और अब इसे इस प्रकार से फोर फोल्ड कर लेते हैं। देखिए तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो कपड़े को मैंने इस प्रकार से बिछा लिया है, चारों की चारों जो किनारी उस तरफ हैं। और अब मैं आपको बताता हूँ कैसे आपको सलवार की कटिंग करनी है। फ्रेंड्स जब भी आप किसी बड़े की कटिंग करते हो तो सिंपल सा फार्मूला है, मैंने ऑलरेडी अपनी कई video में बता रखा है कि सलवार की कटिंग कैसे की जाती है। जो भी सलवार की लंबाई होती है उसमें से पाँच इंच कम करना होता है। तो दोस्तों लेकिन जब किसी बच्चे की कटिंग करते हो तो आपको पाँच की जगह चार इंच कम करना होगा। जैसे कि सलवार की लंबाई तीस है, ये देखिए, तो तीस में से हमको चार इंच कम करना है, ये देखिए इस प्रकार से। तो टोटल कितना हो गया ये, ये हो गया छब्बीस इंच। अब आपको छब्बीस इंच पर सीधा एक निशान खींचना है, ये देखिए इस प्रकार से। ये चार इंच दोस्तों मैंने कम क्यों किया है, जब इसकी मैं पूरी कटिंग कर लूँगा सलवार की तब आपको ये चीज़ समझ में आएगी। अब आप देखें इस प्रकार से ये जो टुकड़ा है, अब इसके अंदर दोस्तों हमें जो आसन है, जब हम किसी बड़ी सलवार को बनाते हैं तो हम उसका जो आसन यहाँ से रखते हैं वो रखते हैं हम दस इंच। लेकिन जब आप किसी जब आपने किसी बच्चे का बनाना हो तो आपको जो आसन लेना है वो लेना है सिर्फ और सिर्फ पाँच इंच यहाँ से। अब आपको जो भी आपका पोंचे का साइज़ है, जैसे कि इसके पोंचे का साइज़ दोस्तों वो है नौ इंच, तो नौ का आधा कितना होता है साढ़े चार, ये देखिए साढ़े चार पर निशान लगाना है। और इसके अलावा आपको दो इंच एक्स्ट्रा कपड़ा रखना है मार्जिन के लिए, क्योंकि दोस्तों इसमें हम जो कलियाँ एक साथ ही काट देंगे तो बिल्कुल सिंपल तरीका है। ये देखिए इस प्रकार से आपको एक निशान खींचना है यहाँ पर सीधा, और आप चाहें तो उसको बिल्कुल सीधा काट के इसकी जो कलियाँ इसके साथ ही कटिंग कर सकते हो अगर आप चाहें तो। चलो मैं आपको दिखा देता हूँ किस प्रकार से। ये देखिए अक्सर जो सलवार की कटिंग होती है दोस्तों उसमें चार कलियाँ होती हैं और दो कुंदे होते हैं। तो आप देख सकते हो दो कुंदे मैंने अलग से काट लिए हैं और कुंदों की जो मैंने ये लंबाई रखी है, चौड़ाई रखी है, ये रखी है सिर्फ और सिर्फ मैंने चार इंच। लेकिन जब आप किसी बड़े का बनाते हो तो आपको साढ़े छः या सात इंच रखनी पड़ती है। ये देखिए कुंदे मैंने काटे हैं चार इंच पर और ये इसके हो गई कलियाँ। अब कलियों की कटिंग आपको कैसे करनी है, आपको ये देखिए इस प्रकार से नौ इंच तो रख लेना है पहुँचा, ठीक है, और एक्स्ट्रा आपको लेना दो इंच इसमें मार्जिन। अब आपको इस निशान को इस प्रकार से ये देखिए जो पाँच इंच वाला जो हमने आसन की जगह छोड़ी थी इसमें जाके मिलाना है। लेकिन दोस्तों इससे क्या है, पटियाला सलवार नहीं बनेगी। अब आपको बनानी है पटियाला, तो पटियाला के लिए क्या करना है आपको, पहले कुंदे रखते हैं साइड में। हमें यहाँ पर क्या है इसका घेर बड़ा करना है। तो घेर बड़ा करने के लिए दोस्तों चार कलियाँ तो हैं, इसके अलावा हम इसमें और भी ज़्यादा घेर करना है तो और ज़्यादा इसमें हम जो है चार कलियाँ और जोड़ेंगे, उसमें जोड़ लगाएंगे। वो कैसे लगाना है आपको, आपको यहाँ से तो बिल्कुल इसी प्रकार से निशान लगाना है, लेकिन इस निशान को आपने इस प्रकार से थोड़ा यहाँ से बढ़ा लेना है। ये देखिए मैं आपको कटिंग करके दिखाता हूँ।
देखिए अब फ्रेंड्स ये जो कपड़ा मेरे पास बच रहा है ये देखिए, अब इस बचे हुए कपड़े को आप चाहें तो आगे यूज़ करके इसका जो घेरे बढ़ा सकते हो। अगर आप और भी ज़्यादा चाहते हो घेर हो जाए तो हमारे पास कपड़ा बहुत सारा बचा हुआ है, ये देखिए। अब इस कपड़े को मैं आगे इस प्रकार से इसमें बिछा दूंगा और इसकी चार कलियां और काटूंगा। और दोस्तों इस बचे हुए कपड़े में से आराम से हमारी बाजू भी निकल जाएगी, बाजू तो खैर इसमें है ही नहीं। और दोस्तों इस कपड़े को मैं इस प्रकार से यहाँ पे बिछाऊंगा और देखिए हमारी चार कलियां निकल जाएंगी। अब मैं आपको बताता हूँ कैसे इसको आपको आगे बढ़ाना है। ये देखिए इस प्रकार से इसको धीरे धीरे आगे लेते हुए जाएँ और आपको जो आसन रखना है वो रखना है पाँच इंच। इस प्रकार से इसको आगे की तरफ लेके जाना है आपको और पाँच इंच देख ले कहाँ पर आपका ठीक आ रहा है, यहाँ से लेकर यहाँ तक पाँच इंच पे आपको इसको जाके मिलाना है इस प्रकार से। इससे क्या होगा दोस्तों, चार कलियाँ आपकी और कट जाएंगी और जो इसका सलवार का घेर और ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए टोटल जो है इस प्रकार से ये जो चार कलियाँ मैंने एक्स्ट्रा काटी हैं इस चार कलियों के साथ जुड़ जाएगी और और भी ज़्यादा इसका जो है घेर बढ़ जाएगा। तो दोस्तों ये तो हो गई इसकी कलियाँ, ये हो गए इसके कुंदे। अब इसकी रह गई है बेल्ट। तो कपड़ा हमारे पास है, इसमें से आराम से बेल्ट भी निकल जाएगी। बेल्ट का जो फार्मूला है बिल्कुल सिंपल है। अब मैं आपको बताता हूँ कि किस प्रकार से जो मैंने वो चार इंच जो लंबाई कम ली थी आपको कैसे उसके अंदर एडजस्ट करनी है। तो फ्रेंड्स जो ये कपड़ा है इसको आप लोगों को सबसे पहले इस प्रकार से बिछाना है। देखें कपड़े को पहले सीधा कर लें। तो फ्रेंड्स अब देखिए किस प्रकार से बेल्ट है जो आपको निकालनी है। टोटल जो हिप साइज है वो है पच्चीस, तो पच्चीस का आधा होता है साढ़े बारह। ये देखिए साढ़े बारह पे निशान लगाना है और इसमें जो बेल्ट में जो लूजिंग दी जाती है वो दी जाती है चार इंच की। ये देखिए चार इंच पे आपको इस प्रकार से निशान लगाना है। तो टोटल बेल्ट कितनी हो गई है, ये बेल्ट हो गई साढ़े सोलह इंच की। अब दोस्तों ये तो हो गई टोटल बेल्ट की लंबाई। अब बात करते हैं इसकी जो चौड़ाई कितनी रखनी है। तो दोस्तों हमने जो चार इंच कम करा था, ये देखिए चार इंच इसमें ऐड कर देते हैं हम पहले इस प्रकार से। आधा इंच इसमें जाएगा नीचे जब बेल्ट अटैच हो जा, उसके साथ हो जाएगी सलवार के साथ, और ऊपर नेफा फोल्ड करने के लिए दो इंच ले लेते हैं। तो टोटल बेल्ट मैंने लिए दोस्तों वो लिए लगभग सात इंच की। तो सात इंच की आपको इस प्रकार से बेल्ट पे मार्किंग कर लेनी है। ये देखें अब इसकी आप कर लें कटिंग। तो फ्रेंड्स ये देखिए सलवार की जो ये बेल्ट है इस प्रकार से मैंने काट ली है। इतना तो ये जो इसका ऊपर का नेफा ये फोल्ड हो जाएगा। आप चाहे नेफे में लास्टिक डाल सकते हो या फिर नाड़ा भी डाल सकते हो। तो फ्रेंड्स ये तो थी इसकी कटिंग जो मैंने आपको बता दी है किस प्रकार से पटियाला सूट की कटिंग की जाती है अगर आप किसी बच्चे का बना रहे हो। अब मैं आपको बताता हूँ स्टेप बाय स्टेप इसकी किस प्रकार से स्टिचिंग करनी है। तो फ्रेंड्स सूट बनाने के लिए सबसे पहले ज़रूरत पड़ती है गले की। ये देखिए बुकरम से मैं इसका गला बनाऊंगा। इस प्रकार से बुकरम को मैंने डबल किया है। गले की जो चौड़ाई ली है मैंने दोस्तों वो ली है दो इंच, ये देखिए टोटल। और इसकी जो लंबाई वो ली मैंने साढ़े चार इंच। इस प्रकार से एक सांचा बना लिया है और आप देख सकते हो सांचा बनाने के बाद इसको इस प्रकार से आपको हल्का सा यहाँ से कर्व करना है और देखिए कैसे इसकी मैं कटिंग करता हूँ।
तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं छोटा सा जो है मैंने गला बना लिया, ये तो इसका आगे का गला है। और जो पीछे से दोस्तों हम गला बनाएंगे वो हम इसमें कपड़े पे ही कटिंग कर लेंगे। गुलाई रखेंगे इसकी दो इंच, ये देखिए, और गले के पीछे से जो लंबाई रखनी है वो रखनी है मैंने ढाई इंच। बच्चे के लिए एक बिल्कुल सफिशिएंट नाप होता है, आराम से गले में आ भी जाएगा। तो फ्रेंड्स ये देखिए गले की मैंने कटिंग कर ली है। और आपकी जानकारी के लिए दोस्तों मैं बता देता हूँ कि सूट का जो गला होता है बिल्कुल नॉर्मल गले की तरह ही बनेगा, बस इसकी जो आपको चौड़ाई रखनी है जब आप इसे कपड़े पे जमाओगे तो वो आपको सिर्फ रखनी चार इंच, बाकी बड़े गले की तरह ही बनता है। और कैसे गला बनता है आगे का पीछे का, इस सब्जेक्ट पे मैंने एक video बना रखी है, आपको उस video का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा ताकि आप आराम से देख सको किस तरह से जो है गला बनाया जाता है आगे का और पीछे का। दोस्तों अगर मैं एक एक चीज़ आपको बताऊंगा तो video बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो गला बनाने के बाद इसका अगला प्रोसीजर मैं आपको बताता हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो ये तो है छोटा सा जो गला है, ये इसका पीछे का है जिसमें मैंने उरे पट्टी लगाई है। और आप देख सकते हो ये जो आगे का गला है इसको बिल्कुल सिंपल गले की तरह मैंने बना लिया। जब आप इतना गला बना लेते हो उसके बाद दोस्तों इसमें एक अच्छा लुक देने के लिए आप देख सकते हो मेरे पास एक लैस है, इस लैस को गले के अंदर लगाएंगे। पहले बिल्कुल बीचों बीच सेंटर में आपको एक निशान लगाना है। और दोस्तों जहाँ तक आपको लैस लगानी है, देखिए मैं आप बताता हूँ, मैंने जो निशान लगाया ये निशान लगाया मैंने दस, ये ग्यारह इंच तक, यहाँ से लेकर यहाँ तक ग्यारह इंच तक मैंने निशान लगाया। अब देखें लैस को मैं कैसे लगाता हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो लेस मैंने लगा ली है। लेस लगाने के बाद अब इसका जो तीरा इसको आपस में आपको जोड़ना है। बिल्कुल आसान तरीके से तीरे को आप जोड़ सकते हो। ये देखिए ये जो उरे पट्टी है इसको हम जैसे नॉर्मल गला बनाते हैं सेम उसी प्रकार से इसको इस प्रकार से रखना है और यहाँ से लगानी है आपको सिलाई। तो फ्रेंड्स ये देखिए गला जो है बिल्कुल कंप्लीट है, तीरे की सिलाई मैंने लगा ली है। अब इसकी जो ये आर्म होल वाली जगह है दोस्तों, यहाँ पर हम लगाएंगे उरे पट्टी। ये देखिए बहुत आसान तरीके से जैसे आपने पीछे वाले गले में लगाई होती है, यहाँ पर इसको डबल करके इस प्रकार से लगाना है। और पट्टी लगाने के बाद पट्टी को आप अंदर की तरफ फोल्ड करके तुरपाई कर सकते हो या फिर उसमें सिलाई कर सकते हो। तो फ्रेंड्स उरे पट्टी लगाने के बाद अब इसका जो नेक्स्ट प्रोसीजर है, आप नीचे इसके घेरे पे देखें। घेरे पे दोस्तों इस प्रकार से आप देख सकते हो मैंने थोड़ी सी मार्किंग कर रखी है। ये जो कट है, कट से तो इतना ये फोल्ड हो जाएगा। और अब इसके ऊपर दोस्तों ये देखिए मैंने इस प्रकार से लेस है इसको लगाना है। बिल्कुल सीधे साधा एक मैंने मार्क कर रखा है। ये देखिए जितना ये फोल्ड हो जाएगा वहाँ से मैंने इसको मार्क कर रखा है। एक सिलाई इधर लगानी, एक इधर लगानी, इस प्रकार से आपको स्टेप बाय स्टेप तीन यहाँ पर लेस लगानी है और तीन लेस बहुत आसानी से लग जाएंगी। लेस लगाने के बाद इसका नेक्स्ट प्रोसीजर बताता हूँ।
तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इसके नीचे लेस मैंने लगा ली है। लेस लगाने के बाद अब इसका जो नेक्स्ट जो प्रोसीजर है दोस्तों ये देखिए, इसके अंदर आप देख सकते हो फिटिंग के जो निशान थे, मैंने जिस अनुसार मैंने कटिंग करी थी उसी अनुसार फिटिंग के निशान मैंने दोनों तरफ लगा लिए। बहुत आसान तरीके से आपको यहाँ से सिलाई स्टार्ट करनी है। ये देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक आपने कट रखा है, यहाँ तक सिलाई लगानी है दोनों तरफ। दोनों तरफ सिलाई लगाने के बाद फ्रेंड्स फिर इसका जो ये नीचे से आप देख सकते हो ये जो मैं लेस लगाई, इसको लेस को आपने इतना यहाँ से फोल्ड करना है। ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है फोल्ड करके आप यहाँ पर कच्ची सिलाई लगा सकते हो। कच्ची सिलाई लगाने के बाद दोस्तों इसी प्रकार आपको पीछे का घेरा और चाक दोनों फोल्ड कर लेने हैं और जब आपका इस प्रकार से सूट बन जाएगा, बहुत ही सिंपल तरीके से ये सूट कंप्लीट हो जाएगा। सूट बनाने के बाद इसका एक फाइनल लुक मैं आपको दिखाता हूँ, फिर उसके बाद हम स्टार्ट करते हैं सलवार। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो सिलाई लगा ली है मैंने, कच्ची सिलाई भी लगा ली है, चाक घेरा सब मैंने फोल्ड कर लिया है। अब इसमें से पीछे वाले गले में तुरपाई रह गई है और तुरपाई करने के बाद दोस्तों इसकी हम इंटरलॉक और प्रेस कर देंगे। और इसके बाद दोस्तों फिर इसका मैं आपको जब पूरा कंप्लीट हो जाएगा तो फाइनल लुक दिखाऊंगा। और अब दोस्तों शुरुआत करते हैं इसकी सलवार की। तो फ्रेंड्स सलवार बिल्कुल नॉर्मल सलवार की तरह ही बनती है। सलवार कैसे बनती है इस सब्जेक्ट पे भी हमने एक video बना रखी है, आप उस video को देख सकते हो कि सलवार को कैसे बनाया जाता है। सेम उसी प्रकार से इस सलवार को बनाना है। ये देखिए इसकी जो छोटी कलियाँ हैं, आपको पहले छोटी कलियाँ को आपस में जोड़ना है। कैसे जोड़ना है ये देखिए, ये आपको दो कली उठानी है, ठीक है, ये आसन वाली जगह पर सीधी सिलाई लगानी है। इसी प्रकार से आपको इधर सिलाई लगानी है। जब इसमें सिलाई लग जाएगी दोस्तों उसके बाद इन जो कलियों को आपको इन ये जो बड़ी कली है इसके साथ इस प्रकार से अटैच करना है। और जब ये जो कलियाँ आपस में जुड़ जाएंगी उसके बाद इन कलियों को आपको ये जो कुंदे हैं इनके साथ जोड़ना है। तो दोस्तों सारा का सारा सिलाइयाँ लगा के मैं आपको इसका एक लुक दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स आप देखें किस प्रकार से इसको मैंने जोड़ा है। बीच में रख ली मैंने कुंदे, साइड में इसकी ये दो बड़ी कलियाँ हैं और ये जो दो बड़ी कलियाँ इनके साथ मैंने छोटी कलियाँ जोड़ी हैं। और इस प्रकार से आप देख सकते हो सलवार का एक हिस्सा तो ये तैयार कर लिया मैंने और एक हिस्सा इधर से ये वाला तैयार हो चुका है। तो काफ़ी बड़ा इसका जो है घेर बन चुका है। आप देखें इस प्रकार से बहुत आसान है, नॉर्मल सलवार की तरह ही सलवार बनेगी। और दोस्तों आपको दिखाता हूँ इसकी जो बेल्ट है, बेल्ट भी मैंने बना ली है, बिल्कुल आसानी से इसको भी आप बना सकते हो, सलवार की तरह बनेगी। अब फ्रेंड्स इसके अंदर बनाएंगे हम पहले पोंचे। पोंचे भी बिल्कुल नॉर्मल सलवार की तरह ही बनते हैं, जैसे हमने ऑलरेडी हमारी video बना रखी है कि सलवार की सिलाई कैसे की जाती है। दोस्तों पोंचे बनाने के बाद जो इसकी मेन चीज़ें होती है वो होती है बेल्ट, कि पटियाला सलवार में बेल्ट को कैसे अटैच करना है वो मैं आपको बताता हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो लगभग सलवार कंप्लीट है, नीचे से पोंचे भी बना लिए मैंने और इसकी जो गिदरी वाली सिलाई होती है लास्ट की, इसको भी आप देख सकते हो मैंने लगा ली है। और बहुत ही बड़ा इसका घेर है, आप देख सकते हो कितना बड़ा इसका घेर है। इसको मैं अगर डबल करके दिखाता हूँ तो ये देखें इतना बड़ा इसका घेर है और ये छोटी सी बेल्ट है। दोस्तों छोटी सी बेल्ट के अंदर इतने बड़े घेर को हमने एडजस्ट करना है वो किस प्रकार से प्लेट्स आपको डालनी है वो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए ये सलवार कंप्लीट है लगभग। अब इसमें रह गई सिर्फ और सिर्फ बेल्ट लगाना। इतना बड़ा सारा इसका घेर है और आप इसकी बेल्ट देखें बिल्कुल छोटी सी बेल्ट है। अब प्लेट आपको कैसे लगानी है ये देखिए, आपको बहुत ही आसान तरीका बताने वाला हूँ फ्रेंड्स। यहाँ से लेकर ये देखिए इसका सेंटर पॉइंट है जिधर से हमने नाड़ा डालना है या फिर लास्टिक डालनी है, यहाँ से लेकर और इसका जो पीछे वाला सेंटर पॉइंट है यहाँ तक टोटल दूरी देखें कितनी आ रही है। ये आ रही है आपकी दोस्तों साढ़े पंद्रह इंच। अब आपको क्या करना है, इसका सेंटर पॉइंट एक ये है और एक ये है। अब आपको बहुत ही आसान तरीके से इसमें प्लेट डालनी, कैसे, यहाँ से आपको प्लेट डालनी है इस प्रकार से। ये देखिए मैं आपको डाल के दिखा देता हूँ। यहाँ से शुरुआत करनी प्लेटों की और ये सारी की सारी प्लेटें आपको इस तरह से डालनी है कि यहाँ से लेकर इसका जो पीछे का जो सेंटर पॉइंट है ये वाला आप देख सकते हो, ये पूरा का पूरा कपड़ा साढ़े पंद्रह इंच में कवर करना है आपको। उसके लिए आपको मोटी मोटी प्लेट डालनी है यहाँ पर इस प्रकार से। देखिए मैं आपको थोड़ा सा एक डेमो के तौर पर करके दिखाता हूँ। मोटी मोटी प्लेट डालेंगे और साढ़े पंद्रह इंच में इसको पूरे को कवर करना है इस तरह से। और ये प्लेटें आपको अंदाजे से डालनी है, लगभग तीन साढ़े तीन इंच की एक प्लेट डालेगी क्योंकि कपड़ा बहुत ज़्यादा है। और इस प्रकार से इसको सारे को साढ़े पंद्रह इंच में आपको कवर करना है। ये देखें एक एक प्लेट को आपको इस प्रकार से डालना है। पहले आप एक कच्ची सिलाई लगा लें इस पर। साढ़े पंद्रह इंच अगर आपका आ जाता है अच्छी बात है, नहीं आता उधेड़ कर आप इसको दोबारा अगर नहीं आ पाता तो ढाई इंच की प्लेट डाल सकते हो, दो इंच की प्लेट डाल सकते हो। दोस्तों ये एक कच्ची सिलाई पहले आपको लगानी है और सेम इसी प्रकार से फिर बाद में आपको जब ये प्लेटें इसको आपको लगाओगे इनका मुंह आपको रखना उस तरफ, जब दूसरी तरफ से लगाओगे तो इनका मुंह आपको रखना है इस तरफ। ये देखें और दोनों तरफ आपको इस प्रकार से पहले यहाँ पर साढ़े पंद्रह साढ़े पंद्रह इंच पर प्लेट्स लगा लेनी है। दोस्तों ये सिलाई लगा के मैं आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो मैं इसके अंदर जो प्लेट्स लगा रहा हूँ लगभग दो दो इंच की प्लेट लगा रहा हूँ और पूरे कपड़े को साढ़े पंद्रह इंच में कवर करना है। ये इसका है दोस्तों जो क्रोच एरिया है। अब देखते हैं पूरी प्लेट डालने के बाद साढ़े पंद्रह इंच आता है या नहीं आता। तो फ्रेंड्स ये देखिए इस प्रकार से अब इसको एक बार मैं नाप लेता हूँ कि साढ़े पंद्रह है कि नहीं, क्योंकि अभी मैंने सिर्फ एक तरह से प्लेट इसके अंदर लगाई है। ये देखिए तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स ये इसका क्रोच है बिल्कुल साढ़े पंद्रह पे बिल्कुल फिक्स आ चुका है। और ये जो प्लेटें मैंने लगाई हैं दोस्तों इनका जो मुंह रखा था मैंने वो रखा था उस तरफ। अब बाकी का जो ये सारा कपड़ा बचा दूसरी तरफ, इनका जो मुंह रखना है प्लेटों का वो रखना है आपको इस तरफ। और इसी प्रकार से दो दो इंच पर आपको प्लेटें डालनी है। ये देखिए इस प्रकार से इनका मुँह आपको इस तरफ करते हुए प्लेट्स लगा लेनी है। दोस्तों जैसे प्लेट मैंने ये लगाई है सेम इसी तरह से आपको ये वाली प्लेट्स लगा लेनी है। और ये प्लेट लगाने के बाद फिर बेल्ट कैसे लगानी वो मैं आपको बताता हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इस प्रकार से पूरे के पूरे कपड़े को मैंने इस बेल्ट के अंदर एडजस्ट कर लिया है। बस आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है, जब भी आप प्लेट लगाओ जो सेंटर पॉइंट है जो भी प्लेट लगानी है इधर से जो प्लेट लग, आप लगाओगे उनका मुंह रखना आपको इस तरफ, और इधर से जो प्लेट लगाओगे उनका मुंह रखना इस तरफ। जैसे कि आप देख सकते हो ये सेंटर पॉइंट है, इधर मुँह है और इसका मुँह इधर है। अब आपको करना क्या है, बहुत ही आसान तरीके से ये देखिए ये जो इसका सेंटर पॉइंट है यहाँ से आपको बेल्ट को लगाना है। बेल्ट को लगाने के लिए आपको बहुत आसान तरीके से क्या करना है, ये देखिए इस प्रकार से इसको पकड़ें, ये देखिए ये बेल्ट है इसकी, और बेल्ट को आपको इस प्रकार से लगाना है। ये देखें सेंटर सेंटर में लाना है और बस आपको सीधी सिलाई लगानी है। प्लेटें बिल्कुल बराबर है। सिलाई लगाते समय ये देखिए इस प्रकार अंदर की तरफ सिलाई चली जाएगी और ये जो पॉइंट है इसका जिधर से नाड़ा या फिर आपने इलास्टिक डालनी है, इससे सेंटर से मिलाते हुए आपको सीधी एक सिलाई लगानी है और सिलाई बहुत ही आसानी से ये इस प्रकार से लग जाएगी। ये देखें एक सिलाई लगानी है और सिलाई लगाने के बाद आपकी जो है पटियाला सलवार कंप्लीट है। तो फ्रेंड्स ये देख सकते हो आप बहुत आसान तरीके से ये जो सिलाई थी मैंने इसको भी लगा लिया है और पटियाला सलवार है हमारी कंप्लीट हो चुकी है। अब इसमें सिर्फ और सिर्फ काम रह गया, वो रह गया इंटरलॉक का और प्रेस का, और उसके बाद ये पहनने के लिए बिल्कुल रेडी है। तो फ्रेंड्स ये थी मेरी आज की video जिसमें मैंने आपको बताया है कि किस प्रकार से आप एक आठ साल की बच्ची का, आठ से दस साल की बच्ची का आप पटियाला सूट की कटिंग और स्टिचिंग कर सकते हो। अगर आपको video अच्छी लगी हो तो प्लीज़ video को लाइक करें, चैनल पर पहली बार है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.